सब लोग आज संडे की मॉर्निंग है और हमने डिसाइड किया है कि हम पास की नर्सरी में जाएंगे और वहां से थोड़े से प्रांट्स अपने लेके आएंगे क्योंकि मेरी छोटी सी बैलकनी है और यह मेरे घर के पास की रोड है और हम जा रहे हैं मैं और मेरे हस्बन और हम लोग गए नर्सरी क्योंकि दूब भी बहुत हो जाती है उसके बाद तो जो नर्सरी वाले बाबा थे उन्होंने बोला था कि मॉर्निंग में साथ बज़े आजाना लेकिर हम लेट हो गए चुकि संडे था और यह थोड़ा हमारे घर के पास का हाइवे है और इस हाइवे नर्सरी बहुत बड़ी नहीं है लेकिन टितनी में मेरे काम की है और मेरा सारा काम उसमें हो जाएगा और फ्रेंट्स हमां आगे नर्सरी में और देखिए कितने अच्छे प्लांट से लगें मुझे तो बहुत पसंदा यह तुल alive and it was C alma कि और यह बहुत सारे प्लांट खाया और बताया और कि कौन से हमें लेने चाहिए बार में उन्होंने बताया कि आप विंटर और मॉनसून में आईए तब बहुत ज्यादा वेराइटी आती है और इस तरह से अभी तो या तो फिर आप अपरेल में आईए क्योंकि हम आफ सीजन कहेते हैं अभी हमको टाइम मि जर्मी हो गए तो मैंने उनसे मिट्टी भर वाली और कमले भी उन्हीं से लिए अक्चली उनका हाथ फ्रेक्चर हुआ था तो बहुत अच्छे से नहीं कर पा रहे था और जब मैंने उनको हैल्प के लिए पूछा तो उन्होंने मना कर दिया सब कुछ उन्होंने अखेले ही किया और इस बीर जब मिट्टी भर रहे थे तो हमने उनकी नर्सरी का एक चक्कर लगाया और देखा कि क्या-क्या प्लांट्स और है और यहां पर इतनी अच्छी ग्रीन री थी और प्रकरती तो सभी को पसंद आ और ग्रीन रंग तो सभी के लिए है और यह हमारी लाइफ ह इसके बात हम पीछे के तरफ गए तो वहां में गाय मिल गई और उन्होंने गाय और बच्छडा दोनों पाल रखा था और इसके साथ साथ ही यहां पर प्लांट्स भी और थे पर उन्होंने हमें सजेशन दिया कि आप बरसात में आना और मॉन्सून के टाइम पे आप इनको लगाना तो यह और अच्छे से हो जाएंगे तब तक नए प्लांट्स भी आ जाएंगे इसके साथ ही हम लोग थोड़ा सा इदर मुड़े तो उन्होंने हमें कल्प ब्लक्ष भी दिखा यह कल्प ब्लक्ष जो है आप जमीन में लगा सकते क्योंकि यह पेड़ होता है पूर है और यह हैं जार जंकार जिने हम बोलते हैं जार जार जारी हैं मतलब हव बंबॉशिस तो वह हैं यह इसके साथ ही है यह यहाँ पर जू प्लांट्स हैं यह भी बड़े सुन्दर लग रहे थे और इसमें से जो यह परपल कलर का इसमें से एक मैंने ले लिए और प्रहणने के बाद हम घर आघे घर मैंने इनको यह था करने के लिए यह मैंने लिया है टेरा को डिलाइड पेंट और इसको मैं तेरा कोटा को करूँगी गंदों में और यह एक पेंट है आप चाहे तो गेरू भी ले सकते हैं और ये मुझे 100 रुपेज में पढ़ गया था और ये बहुत ही अच्छा उप्शन है यहाँ चाहे आप गेरू का यूज करिए चाहे आप इस टेराकोटा पेंट का और इससे आप गमलो को पेंट कर दीजिए और मैंने ये पहले जब किया तो ये काफी थीक था तो आप इसके थीकनेस को कम करने के लिए थोड़ा सा इसमें पानी मिला सकते हैं ताकि ये पतला बेस हो जाए और अच्छे से स्प्रेड हो जाए और देखे ये थोड़ा मोटा है तो ब्रस में हैविनेस फील हो रही थी और इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा जारी हूँ ये हार सिंगार का प्लांट है और ये सर्दियों में अच्छे इसमें फ्लावर हा जाएंगे और ये बहुत ही सुन्दर लगते हैं और इस तरह से ये जो मेरा इसका ये पुराना प्लांट है और इसकी डंडियों को मैंने कुछ निकाल दिया है और इनको पानी में डिप कर दिया है ताकि इन में जड़े आ जाएं और जब रसाष शुरू हो जाएगी तो मैंने भी प्लांटेशन करूँगी इनका और इस तरह से फाइनली मैंने अपने जितने भी प्लांट्स में लाई थी उन सबकव मैंने अरेंज कर लिया है इस स्टैंड में और इस स्टैंड को आपको पता ही है मैंने खुदी पेंट किया है और उसका भी वीडियो है मेरा आप जरूर चक करिएगा लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी कि कैसे पुरानी चीजों को रियर्रेंज करके नया करते है ये कड़ी